नमो तस्य भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्य। मैं प्रोफेसर Ramesh Prasad, संकाय अध्यक्ष, श्रमण विद्या संकाय, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी तथा महासचिव पाली सोसाइटी ऑफ इंडिया, आप सभी श्रोताओं को बुद्ध सीरीज के इस सैतालीसवें एपिसोड में, फोर्टी सेवेंथ एपिसोड में स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। पिछले एपिसोड में यानी छियालीसवें फोर्टी सिक्स्थ एपिसोड में हम लोग रूप पर चर्चा आरंभ किए थे। वहाँ हमने रूप क्या है, अभिधम्म की दृष्टि रूप के संबंध में क्या कहती है, रूप कितने प्रकार के होते हैं, विमर्श किए थे। रूप को मूलतः दो वर्गों में विभाजित किया गया है, भूत रूप जिसे महाभूत के रूप में जाना जाता है तथा उपादान रूप यानी उपादाय रूप, बेसिक मटेरियल क्वालिटी या यूं कहे जनरेटेड मटेरियल क्वालिटी। महाभूत चार हैं, पृथ्वी, आपो, तेजो तथा वायु। पृथ्वी, जल, अग्नि तथा वायु, earth, water, fire and air. इन चारों की चर्चा हम पिछले एपिसोड में कर चुके हैं। इस एपिसोड में हम उपादान रूप पर चर्चा करेंगे, जिसे उपादाय रूप भी कहा जाता है, जनरेटेड मटेरियल एलिमेंट या जनरेटेड मटेरियल क्वालिटी। इसको हम लोग देखने जा रहे हैं। देखते हैं उपादान रूप क्या है, अभिधम्म के ग्रंथ इनके बारे में क्या कहते हैं। महाभूतों से उत्पन्न प्रवृत्त रूप ही उपादान रूप है। इसी बात को अभिधम्मत विभावनी टीका में इस तरह कहा गया है, महाभूते उपादाय पवत्तं रूपं उपादाय रूपं।
धम्म संगनी में देखते हैं। धम्म संगनी की अटकथा में आचार्य बुद्ध घोष कहते हैं, उपादीयति ति उपादा महाभूतानि गहत्वा अमुंचित्वा तानि निस्साय पवतिति अर्थो। जो उत्पन्न होता है वह उपादा है। महाभूत पर आश्रित होकर जो प्रवृत्त होता है यही अर्थ है, यही उपादा रूप है। कहने का अर्थ है कि चार महाभूतों पर अवलंबित होकर उपादा रूप उत्पन्न होते हैं। Depending on four basic material qualities there arise the upada rupa. उपादा का अर्थ ही होता है जनरेटेड, दूसरों से उत्पन्न। इसे एक उदाहरण से समझते हैं। पृथ्वी और वृक्ष, पेड़ का उदाहरण लेते हैं। जिस तरह पृथ्वी पर आश्रित होकर वृक्ष उत्पन्न होता है, उसी तरह महाभूत पर आश्रित होकर उपादारूप उत्पन्न होते हैं। आरंभिक अभिधर्म ग्रंथों में उपादारूपों की संख्या तेईस, ट्वेंटी थ्री मानी गई है। अभिधम्म पिटक के प्रथम ग्रंथ धम्म संगनी को देखते हैं, जहां उपादारूप ट्वेंटी थ्री, तेईस बतलाए गए हैं। कतमंग तंग रूपंग उपादा चक्षायतनं सोतायतनं घानायतनं जिह्वायतनं कायायतनं रूपायतनं सद्दायतनं गंधायतनं रसायतनं इत्थेन्द्रियं पुरुषेन्द्रियं जीवितेन्द्रियं काय विञत्ति वची विञत्ति आकाश धातु रूपस्य लघुता रूपस्य मुदुता रूपस्य कमयता रूपस्य उपचयो रूपस्य संतति रूपस्य जड़ता रूपस्य अनिच्चता कबलिकारो आहारो। यही तेईस प्रकार के उपादारूप धम्म संगनी में कहे गए हैं। लेकिन परवर्ती बाद के अभिधम्म ग्रंथों में जैसे अभिधम्मत संग्रहों को लें, अभिधम्मत संग्रहों में उपादारूप के अंतर्गत हदयवत्थु को भी सम्मिलित कर लिया गया है। इस प्रकार उपादारूप 24 हो जाते हैं, 24 हो जाते हैं और सभी रूप, समस्त रूप 28 हो जाते हैं, चार महाभूत और 24 उपादारूप। अस्तु। सब में ज्ञान के उद्देश्य से अच्छी तरह से बोध हो जाए, इस उद्देश्य से बातों की स्पष्टता को ध्यान में रखकर सभी 28, 28 रूपों का अध्ययन 11 अलेवन वर्गों में, अलेवन हेड्स में रखकर किया जाता है। इनमें एक वर्ग महाभूत के हैं तथा शेष जो रिमेनिंग जो टेन हेड्स हैं, दस वर्ग हैं, वे उपादारूप के हैं। वे ग्यारह वर्ग हैं। पहला भूत रूप, दूसरा प्रसाद रूप, तीसरा गोचर रूप, चौथा भाव रूप, पांचवा हृदय रूप, छठा जीवित रूप, सातवां आहार रूप, आठवां परिच्छेद रूप, नौवां वियत्ति रूप, दसवां विकार रूप और ग्यारहवां लक्षण रूप। इन्हीं ग्यारह वर्गों में समस्त रूपों को विभाजित किया गया है। इनमें से जो पहला वर्ग है भूत रूप, इसकी चर्चा हम लोग पिछले एपिसोड में महाभूत के अंतर्गत कर चुके हैं। यहाँ अब शेष बचे दस वर्गों पर विमर्श करेंगे। वे सभी उपादा रूप के ही वर्ग हैं। इन दस वर्गों में कुल उपादा रूपों की संख्या चौबीस है। एक एक कर देखते हैं। सर्वप्रथम प्रसाद रूप, रूपों की प्रसन्नता का भाव प्रसाद रूप है। इसे अभिधम्मत संग्रहों की नवनीत टीका में इस तरह कहा गया है, प्रसादोति रूपाणं प्रसन्नता।
इस वर्ग में संवेदी रूप आते हैं, सेंसिटिव मटेरियल क्वालिटीज आते हैं। ये संख्या में पांच हैं। वे पांच हैं चक्षु, श्रोत, घान, जिह्वा तथा काय। Eye, ear, nose, tongue and body. आंख, कान, नाक, जीभ तथा यह जो शरीर है, यही पांच प्रसाद रूप है। अब एक एक कर इन पांचों को देखते हैं, ये है क्या? क्या यह जो चक्षु गोलक है, नेत्र गोलक है, आई बॉल है, वह आंख है? नहीं, वह आंख नहीं है। हम किसी किसी व्यक्ति को देखते हैं कि उसके पास चक्षु गोलक तो रहता है, बिल्कुल उसकी आंखें सामान्य व्यक्ति जैसी दिखती है, लेकिन वह देख नहीं पाता है। उसे हम अंधा कहते हैं, ब्लाइंड कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि उसमें देखने की शक्ति नहीं है। उसे के पास चक्षु गोलक तो है, लेकिन वह देख नहीं सकता है। चक-, उसके चक्षु गोलक में, आई गोल में, आई बॉल में देखने का गुण विद्यमान नहीं है। अतः चक्षु हम उसे कहेंगे, आंख हम उसे कहेंगे जिसमें दृश्य विषयों, विजिबल ऑब्जेक्ट्स को देखने का गुण है। दर्शन समर्थता ती चक्षु, देखने की समर्थता, देखने का सामर्थ्य चक्षु है। Potentiality to see the visible object is eye. इसी तरह स्रोत यानी कान, ईयर, सुनने के गुण का नाम है श्रवण समर्थता ती श्रोतंग, potentiality to hear the audible objects. जो सुनता है वही कान है, अन्यथा वह तो बहरा है। अब आगे देखते हैं तीसरा प्रसाद रूप घ्राण, अर्थात नाक, नोज। नाक सूंघने के गुण को कहते हैं। घायन समर्थताति घानंग, ability to smell the odorous objects. उसी तरह ability to relish the shaped objects is tongue, यानी रसास्वादन लेने का जो गुण है वही जिह्वा है। सायन समर्थता ती जिह्वा। और अंतिम पांचवा प्रसाद रूप है काय, बॉडी। स्पर्श करने का जो गुण है वह काय है। Having potentiality to touch the tangible objects is body. भूषण समर्थता ती कायो, यही पांच प्रसाद रूप है, चक्षु, श्रोत, घ्राण, जिह्वा तथा काय, जिस पर अभिधर्म की दृष्टि से हम लोगों ने विचार किया। अब अगला जो वर्ग है, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है, वह है गोचर रूप। गोचर में दो पद हैं, गो तथा चर। यहां गो का अर्थ इंद्रियां हैं, अर्थात जो अभी जो इंद्रियां देखे हैं आगे चर्चा करेंगे, तथा चर का अर्थ है विचरण करना होता है। अतः जहां इंद्रियां गमन करती है, जहां इंद्रियां विचरण करती है, उसे गोचर कहा जाए, कहा जाता है। अभिधम्म संगोह की विभावनी टीका गोचर रूप के बारे में क्या कहती है, देखते हैं। गोचर रूपं नाम पंचवीयान विषय भावतो गावो इंद्रियाणि चरन्ति एत्थाति गोचरन्ति आरम्भणस्य एतं नामं। इस तरह गोचर रूप अनुभव गम्य रूप के अर्थ को बतलाता है। अनुभव बतलाने वाला जो रूप है, अनुभूति कराने वाला जो रूप है, वह गोचर रूप है। इसकी संख्या चार है। वे चार हैं रूप, शब्द, गंध तथा रस। Visible object, audible object, odorous object and sighted object. अभी हमने देखा कि जहां इंद्रियां विचरण करती है वह गोचर है। हम जानते हैं कि इंद्रियां छह है, चक्षु, श्रोत, घ्राण, जिह्वा, काय तथा मन। Eye, ear, nose, tongue, body and mind. और जहां इंद्रियां सेंस ऑर्गन्स विचरण करती है वह गोचर है। यानी जो इंद्रियों के आलंबन हैं, उनके जो विषय हैं, उनके जो ऑब्जेक्ट्स हैं, वे गोचर हैं। अर्थात इन इंद्रियों के तदनुरूप जो आलंबन हैं वे गोचर हैं। चूंकि इंद्रियां छह हैं, अतः आलंबन भी छह हैं।
वे छह कौन से हैं? वे हैं रूप, शब्द, गंध, रस, अस्पृष्टव्य तथा धर्म। Visible object, audible object, odorous object, sapid object, tangible object, फोटब्ब and ideational object, धम्म। कहने का अर्थ है कि हमारी जो छह इंद्रियाँ हैं वे इन्हीं छह आलंबनों से अनुभव प्राप्त करती हैं। ये छह आलंबन रूप, शब्द, गंध, रस, अस्पृष्टव्य तथा धम्म गोचर रूप होने चाहिए, लेकिन हमने चार आलंबनों को ही, चार ऑब्जेक्ट्स को ही गोचर रूप में सम्मिलित किया है। ऐसा क्यों किया है, देखते हैं। छठा जो आलंबन है वह है धम्म। धर्म आइडिएशनल ऑब्जेक्ट। यह आलंबन मन का है, माइंड का है, और हम विमर्श कर रहे हैं किसका? रूप का। चूंकि वह रूप का विषय ही नहीं है, इसलिए इसे धम्म को, आइडिएशनल ऑब्जेक्ट को गोचर रूप में शामिल नहीं किया गया है। क्लियर? अब देखते हैं फोटब को। अस्पृष्टव्य टेंजिबल ऑब्जेक्ट को शामिल क्यों नहीं किया गया? वह तो रूप का ही विषय है। जी हाँ, रूप का विषय तो यह है, लेकिन रिपीटेशन न हो, डुप्लीकेशन न हो, यानी पुनरावृत्ति न हो, इस कारण से फोटब्य को गोचर रूप में सम्मिलित नहीं किया गया है। फोटब्य गोचर रूप तो है ही, क्योंकि काय बॉडी इसे स्पर्श करता है, स्पर्श करके ही पता चलता है कि यह कर्कश है अथवा रुखड़ा, कठोर है अथवा कड़ा। छूकर ही पता चलता है कि यह ऑब्जेक्ट हार्ड है या रफ है। यानी रफनेस तथा हार्डनेस, रुखड़ापन तथा कड़ापन को स्पर्श करके ही, टच करके ही अनुभव कर सकते हैं। इसे हम लोग पृथ्वी महाभूत में, पृथ्वी महाभूत में ऑलरेडी सम्मिलित कर चुके हैं, जिसकी चर्चा पिछले एपिसोड में, एपिसोड संख्या 46 में विस्तार से कर चुके हैं।
उसी तरह तेजो यानी अग्नि तथा वायु यानी वायु को भी स्पर्श के माध्यम से ही अनुभव करते हैं। इनकी भी चर्चा पिछले एपिसोड में महाभूत के अंतर्गत आने वाले रूपों में की जा चुकी है। चूंकि पृथ्वी, तेजो तथा वायु को, पृथ्वी, अग्नि तथा वायु को शरीर स्पर्श के द्वारा ही ग्रहण करता है, इसलिए यहाँ पांचवा जो आलंबन है फोटव्य यानी स्पृष्टव्य, अंग्रेजी में कहें तो टेंजिबल ऑब्जेक्ट को गोचर रूप में सम्मिलित नहीं किया गया है। चूंकि पृथ्वी, तेजो तथा वायु ये तीन पूर्व में ही महाभूत में भूत रूप में शामिल किए जा चुके हैं, अतः इनका पुनः सम्मिलित करना आवश्यक नहीं रह जाता है। इसलिए अभिधम्मत्त विभावनी टीका में कहा गया है, आपो धातु विवर्जितं भूत तयि संखातं ति फोटब्बं, अर्थात आपो धातु को छोड़कर शेष तीन जो भूत रूप है यानी पृथ्वी, तेजो तथा वायु, इनका संघात ही, इनका इंक्लूजन ही अस्पृष्टव्य रूप है, फोटव्य रूप है। इस तरह गोचर रूप के अंतर्गत चार आलंबनों को ही रूप, शब्द, गंध तथा रस को ही सम्मिलित किया गया है। अस्तु, शेष रूप को यानी भाव रूप, हृदय रूप, जीवित रूप, आहार रूप, परिच्छेद रूप, विञत्ति रूप, विकार रूप तथा लक्षण रूप को हम अगले एपिसोड में विमर्श करेंगे। भवतु सब मंगलम।